खादिय टेल तोल्वेंट एक्स्टॉट असोसियेशन ने कहा है कि भारत का पाम तेल का आयाद दिसंबर 2021 में 29 तशमलव घट कर 5,44,000 तन रह गया है लेकिन इसके साथ ही आरबीजी पामोलीन का आयाद बढ़ने से घ्रेलू रिफाइनरियों के अस्तित्व को खत्रा पैदा हो गया है भारत दुनिया भर में खादय तेल का परमुक खरीदार है और देश के वनस्पती तेल आयाद में पाम तेल का हिस्सा साथ फिसद से अधिक है पाम तेल का आयाद घटा दुनिया के परमुक वनस्पती तेल खरीदार देश भारत में दिसमबर 2020 में 7,68,390 टन पाम तेल का आयाद घटकर 5,44,343 तन रहे गया दिसम्बर 2021 में देश का कुल वनस्पती तेल आयात 10 पीसद घटकर 12,26,000 तन रह गया जो एक साल पहले की समान अबदी में 13,56,000 तन था वहीं C के अनुसार RBG पामोलीन के आयात में व्रिद्धी हुई है जिससे घरेलू रिपाइनर पर भावित होंगे RBG पामोलीन पर आयात शुल्ख में कमी के बाद RBG पामोलीन और कच्चे पाम तेल की किम्तों में भारी असमानता देखने ही को मिली है C ने कहा है कि CPO पर आयात शुल्ख में एक साथ कमी किये बिना पामोलीन पर परभावी आयात शुल्ख को 19.25% से घटा कर 13.75% करने से CPO के बजाए रिफाइन पामोलीन के आयात में व्रिद्धी होने की संभावना है घरेलू रिफाइनरे के लिए CPO कच्चा माल है C ने कहा है कि चुकी मार्श 2022 सक RBG पामोलीन को कम शुल्ख पर स्वतंतर रूप से आयात करने के अनुमतित दी गई है इसलिए जैन्वरी मार्श तिमाही के दोरान लगपक 10 से 12 लाग तन RBG पामोलीन का आयात होने की उमीद है जिससे CPO का आयात परभावित होगा CPO के इस प्रसंसकर्ण में 6000 से 8000 पे प्रती टन का खर्च आता है इस स्थिती के कारण प्रसंसकर्ण का कमपनियों को अपनी रिफाइन्वियां बंद करनी पड़ सकती है CPO का आयात दिसंबर 2021 में 29.59 प्रतिशत से खटकर 5.28 लाग तन रहे गया जो एक साल पहले की अफ़दी में 7,44,000 तन था क्रूट पाम करनेल ओल यानी CPO का आयात भी एक साल पहले की समान अफ़दी में 19,486 तन से गिरकर 13,800 तन रहे गया हलाकि दिसंबर 2021 में RBG पामोलीन का आयात बढ़कर 24,000 तन हो गया जो एक साल पहले की समान अफ़दी में 900 तन था हलके तेलों में सोयबीन तेल का आयात पिछले साल दिसंबर में 21.57 प्रतिशत बढ़कर 3.92 लाग तन हो गया जो दिसंबर 2020 में 3.25,000 तन था इसी तरह दिसंबर 2021 में सूरज मुखी तेल का आयात 10 प्रतिशत बढ़कर 2,58,000 तन हो गया जो एक साल पहले की समान अफ़दी में 2,34,000 तन था सी के अनुसार 1 जनुरी तक खादे तेलों का स्टोक 5,88,000 तन अनुमानी था और लगबग 11,40,000 तन पाइपलाइन में था भारत मुखे रूप से इंडोनेशिया और मलेशिया से पाम तेल का इंपोर्ट करता है और अर्जेटिना में सोया बीन तेल सहीट कच्छे नरम तेल का छोटी मात्रा में आयात करता है वहीं सूरज मुखी का तेल यूक्रेइन और रूस से आयात किया जाता है Bureau Report Market Times TV सर्दियों में जब लगे वाट्रोब को अपडेट है करना तक Big Bliss के क्लोथिंग सेक्षन को एक्स्प्लोर है करना Big Bliss, खुशियों की अपनी दुकान